Welcome to my channel friends, thanks for joining Friends, आज के वीडियो में आप पाकसानी अद्यकार, मंजर, सहाबाई इनके अब तक करियर में की जाने वाली ड्रामा लिस्ट और फिलम की लिस्ट के बारे में चान पाएंगे तो Friends, वीडियो के स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट करना चाहूंगी प्लीज चैनल को सबस्क्राइब जरू कीजेगा इसके लिए सबस्क्राइब बटन पर क्लिक कीजेगा साथ बेल के आइकन पे भी जरूर क्लिक कीजेगा इस पर क्लिक करने से आपको हमारी हरने आने वाली वीडियो की अपडेट मिल सकेगी और आप हमारी वीडियो जवा सबसे पहले देख पाएंगे पक्सानी अदकार, मन्जर सहाबाई, इन्होंने अपनी करियर का अगास 1972 में किया इनके फर्स ड्रामा का नाम जो था वो पानी के कैदी, जो के 1972 में की जाना मैं कौन 1974 में, टोबाट टेक सिंग जो के 2011 में ओनेर किया गया इसके लावा अलिप जो के रिसेंटली 2019 में अभी भी इनका ये ड्रामा चल रहा है रिसेंटली इसमें इन्होंने एहम करदार अदा किया और इनकी फिलम लिस्ट के अगर बात की जाए 2011 में इन्होंने अपने करियर की पहली फिलम जो के बोल और इसी फिलम से इनको जब वो पहचान मिली और यही फिलम इनके दुबारा करियर के वज़ा भी बनी जो के 2011 में रिलेस की गई आज भी इस फिलम को लोग याद करते हैं और इस फिलम को पसंद भी करते हैं 2013 में जिन्दाबाग, 2014 में यारव, 2016 में माहे मीर ये इनकी अब तक करियर में की जाने वाले फिलम्स और ड्रामा की लिस्ट है और इसके लावा एक और बाद शेयर करना चाहूंगी Recently इनके शादी पकसानी सीनियर एक्रस समीना एहमर से हुई है जो कि recently इनकी शादी जावो हुई है जिसको कुछ लोगों ने पसंद किया है और जारी बाते इस एज में शादी करने वाले लोगों के बारे में अक्सर लोग जावों बहुत सारी बाते भी बनाते है जो कि एक हकीकत है बट still इन लोगों ने शादी किया है तो आई थिंक ये एक अच्छी बात है अच्छी चीज़ है इनकी शादी के हवाले से एक सोशल बहेवियर जो कि हमें आसपास देखने को सुनने को मिलता है तो मैं इसके हवाले से भी एक बात जावों साशे करना चाहूंगी कि आप गली महलों में अक्सर ग्रैंड पिरिंट्स होते हैं यानि बाग में दादा दादी होते हैं बाग में दादी होते हैं दादा नहीं होते हैं बाग में देखा जाता है नाना होते हैं तो नानी नहीं होते हैं तो इस तरह के जारी बात है उमर का तकाज़ है चिल्डरन या फिर अपने पच्चों के साथ या वो रह रहते हैं तो एक चीज जो मैंने अब्जर्व किया है आई होप आपने भी की हो तो आप इस फैक्ट या फिर इस सोशल बहेवियर या आम लोगों में पाए जाने वाली कुछ आदतों में ये एक आदत भी लोगों में ह कुरती है तो इसके हुआरे से आप क्या सोचते या समझते हैं फ्रीज ऑपने आपकी जो भी रए हो इसके हँआए प्लिस कॉमंड में लिखाए को अगर में महलें खली में कहीं बी बातें कि लोग देख लेतें तो इन के बारे में बहुत सरी बाते हैं जो हैं वो की जाती हैं चाहिए वो कुछ देर के लिए बात कर रहे हैं वो एक अलग कहानी है कुछ रिलेशन होते हैं लोगों के वो एक अलग स्टोडी है जो फैक्ट मैं बताना चाहती है वो इसके हमाले से मैं बात करना चाहूंगी यानि जारी बाते हैं वो अलग अल्ग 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 ग्रैंट्परेंट्स होतें तो जाले बात करते हैं तो जो चयम गोईां की जाती हैं, जो लोग बाती ही करते हैं, जो जो जुम्ले और lorsाफ इस्तमाल की जाते हैं, योकिनन, kaf见ने वालों को शाइट को पता भी नी चलता कि एन बताने के जूट नहीं है क्योंकि बहुत सारे लोगों को इन अलफाज का पता होगा जब इन लोगों के बारे में एक कहा जाता है तो आइ तिंग कुछ देर के लिए बात करना डजन मीन सम्टिंग बिट्वीन देम या पिर सम्टिंग गॉइं रॉंग बिट्वीन देम तो सोशल लाइफ में इनसान एक दूसरे से बात करता है इसका मतलब यह नहीं है कि आप उनका मजाख उड़ाएं या पिर उनका रिलेशन आप अपने से ही खुदी बना लिये जाएं और यह देगे मिलने वालों में चायमगोई हैं करते फिरें और मजाख उड़ाते फिरें और उनके पास गुजरने से भी जीब जीब तरह से अधा किये जाएं जो कि यकीनन बहुत डिस्रिस्पेक्ट चीज़ है और यह बहुत कॉमन है और मैंने काफी अबसर्व किये तो आइटिंग यह चीज़ नहीं होनी चाहिए तो आइटिंग अगर इनकी बात की जाए दुबारां से तो आइटिंग यह एक अच्छी बात है क तो सोचल मेडिया में जाएबात है बहुत कुछ कहा गया होगा क्योंकि जिसका जैसा माइंड होता है वो याज बरोट आप होता है उसी के साब से वो लोग जह बहुत कर रहे होते हैं तो आइटिंग शादी करना एक अच्छी बात है तुनों ने की आइटिंग कंग्राइस सुधा कफल और जो हिमन बेहविर मैंने साथ शेयर किया प्लीजरस के बारे में भी आपकी जो भी राय हो उसको कॉमेंट में दूर लिखेगा कि आइ तिंग ओल्ड एज लोग जब गली महले में थोड़ी देर के लिए आपस में बात करते हैं सोशल लाइफ को लोग जारी बाते चाल रहे होते हैं तो थोड़ देर के लिए जो बात होती है उसी को भी लेकर उनके दर्मयान में कुछ गलत है यह है वो है इस तरह की चीज़ें खुद से बनाकर जो उनका मज़ा खुड़ाया जाता है पहले तो वापस में गली महले में य सब्सक्राइमे करना और फिर उनके हुआले से कोई कोई कहानया गड़ लेना कैसल बाते यह पिछली जनरीसने में भी सुनी आटे जारी बाते होती होंगी होती हैं लेकिन I think सब में ये चीज़ें नहीं होती हैं जो कि खुद से लोग गड़ लेते हैं इस्पेशलिए ये दुश्मन होते हैं I think infect ہوتے ہیں जो कि ये काम करते हैं और मजाख में करते हैं और ये मजाख आगे जाके कितनी زिन्दगियों को damage करता है यानि जारी बातर हैं इनके grand parents को जब कुछ लोग जो हते हैं वो direct भी बोल जाते हैं कि ये चीज़ की जाती है ये चीज़ हो रही है अपने ही खांदान में बहुत कुछ उनके लड़ाई जगड़े के लावा बहुत सारे गरों में तो जान तक ले ली जाती है तो आई तिंक लोगों को बात करने से पहले सोचना बहुत जरूरी है क्योंकि आपके कहेगी अलफास किसी की जिन्दगी को बरबाद भी कर सकते हैं और किसी की जिन्दगी जब बना भी सकते हैं So be careful अपनी बोलने से पहले अपनी अलफास को लाजमी चेक किया करें सोचा करें कि आप क्या बोलने वाले हैं और कभी ये भी सोचा करें कि ये लफाज आगे जाकर क्या क्या कर सकते हैं कि इतनी जिन्दगें इंसे डैमिज हो सकते हैं वो प्रेंट आपको आज की वीडियो अच्छे लगियो तो इसके लावा मैंने जो हिमन बहेवियर के हवाले से कुछ फैक्ट शेयर किये हैं